आपको बता दें कि 23 साल में 24 बच्चे की मां बन गई हैं मित्रों। पहला बच्चा किस सन में आया था? शादी होने के बाद पहला बच्चा का आगमन कितने दिन बाद हुआ था?
छः महीने बाद मतलब जैसे छः महीने शादी के बाद पेट में आया था।
हाँ मतलब छह महीने में नंबर लग गया और अभी पूरा लगातार चल रहा है।
जी। जी। अब अब लाख है अब लाख लग गया है।
हाँ? लाख लग गया।
जी।
कब लाख लगवा दी?
अरे लाख ये तो समझ लीजिए लॉकडाउन के बाद में।
हाँ।
हाँ लॉकडाउन में जब चौबीस पूर्ण हो गए तो हमने कहा बस हो गया।
हाँ। अब हो गया।
जी।
अच्छा।
मोदी सरकार राशन भी दे रही है और हम दो हमारे दो जो उन्होंने लागू किया है उनके रिकॉर्ड को मैंने तोड़ दिया है।
हाँ। हाँ। हाँ रिकॉर्ड तोड़ दिया।
जी। जी।
अच्छा रिकॉर्ड तोड़ने में कैसा लगा?
अच्छा लगा।
हाँ, अच्छा ये बताइए कि आपके पति जी का क्या रिएक्शन रहता है ये चौबीस बच्चों का आने के बाद?
देखिए हम दोनों की रजामंदी है उसमें।
हाँ हाँ।
जी। अल्लाह हमें देते रहे हम लेते रहें और क्या करें।
अल्लाह?
<laughs> जी।
आप अल्लाह का नाम ले रहे हैं कुछ लोग आप पाठक पहले बताएँ आपको हिंदू भी नहीं कहेंगे।
नहीं नहीं हम दोनों को मानते हैं।
हाँ हाँ अल्लाह हाँ।
जी जी। राम राम रहीम एक ही हैं। हाँ।
अच्छा ये बहुत सारी महिलाएँ अगर इस वीडियो को देख रही हों अगर उनके भी पास चार पाँच छह बच्चे हों और इन इनके जैसे खूबसूरत बनना चाहती हैं तो क्या करें?
दही माठा खाएँ और का।
दही माटा?
चॉकलेट खाएँ दही माठा खाएँ और लॉलीपॉप तो मान लें हमेशा लें।
हाँ। हाँ।
ओकरे बाद में घर का पूरा काम बात एक दूसरा उन्होंने आशीर्वाद दिया कि मुझे चौबीस बच्चों की माँ बना के।
हाँ।
जी।
चौबीस बच्चे की माँ बना दिए। अच्छा ये बताइए कि अब हम लोग आगे की तरफ़ बढ़ते हैं ये चौबीस बच्चों का जन्म कैसे कैसे हुआ? एक एक बच्चा एक बार में आया या फिर डबल डबल या ट्रिपल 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 कैसे बच्चे हुए?
जोड़ा जोड़ा।
जोड़ा जोड़ा बारह बार में निपटा दी।
जी। जी बिल्कुल।
हाँ?
हाँ जी।
नमस्कार आप देख रहे हैं PG News मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों अभी हम यूपी के अंबेडकर नगर में हैं और आपको बता दें कि यूपी अंबेडकर नगर की एक ऐसी 24 बच्चे की मां जो इन दिनों सोशल मीडिया पर धमाल मचा चुकी हैं। मित्रों अगर खूबसूरती देखेंगे तो कहीं न कहीं आप लोग भी उनके दीवाने हो जाएंगे और उनकी वीडियो जो उनकी वीडियो जो है इस समय कई मिलियंस में लोग प्यार और आशीर्वाद दे रहे हैं। क्या कुछ सच्चाई है और 24 बच्चों की वो देख रेख कैसे करती हैं, उनकी शिक्षा दीक्षा की क्या व्यवस्था है, क्या कैसे पूरा परिवार चल रहा है, बातचीत करने की कोशिश करेंगे। तो आप ये देख सकते हैं कैमरे के फ्रेम में यही है 24 बच्चे की माँ और ये है उनकी ननद जी और ये है उनकी बहन जी। तो बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि ये 24 बच्चे, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है 24 बच्चों का जन्म देने के लिए।
जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और जो आप यहाँ पे हैं इसके लिए भी आपको नमस्कार तहे दिल से धन्यवाद। और सबसे पहले मेरे ऑडियंस को नमस्कार प्रणाम। मैं हूँ आप लोग पहचानते हैं। अपना परिचय कैसे दूँ कैसे ना दूँ आप लोग इतना प्यार दिए हैं कि मिलियन में व्यूज़ गया है।
हाँ।
लेकिन फिर भी मैं बता दे रही हूँ मेरा नाम है khushbu Pathak और मैं हूँ हम दो हमारे दो दर्जन।
हाँ।
चौबीस बच्चों की वायरल माँ आप लोग।
अच्छा ये बताइए कि इस समय गूगल पे भी सर्च करने पर अगर ये सर्च कोई कर दे रहा है कि 24 bacche ki maa, तो झम से आपका फोटो आ जा रहा है।
जी।
तो ये क्या कुछ कहानी है, ये समझ में नहीं आ रहा है। लोग जानना चाहते हैं, हमारे दर्शक भी comment करना शुरू कर दिए लगातार, भैया एगो 24 bacche ki maa Ambedkar Nagar में, उनको आप अपने कैमरे पे लाइए।
जी, ये तो हमारे दर्शकों का प्यार दुलार है कि जो इतना मतलब ये समझ लीजिए पूरी दुनिया हमें लगता है कि जब इतना हमारा बढ़ा है वीडियो तो इसका मतलब है कि आप लोग इतना प्यार दुलार दे रहे हैं तो भाई पता ही होगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
और वैसे तो आप लोग देख के ही बता सकते हैं कि हमारे चौबीस बच्चे हैं।
हाँ। अच्छा, अगर जनरल, अ, जनरल महिलाओं की बात किया जाए तो 3-4 बच्चे में महिलाओं, महिलाओं की अगर हालत देखा जाए तो वो कहीं ना कहीं डाउन हो जाती है, लेकिन आप 24 बच्चे को जन्म दे दी हैं और 24 बच्चे एकदम पूरा, अ, अच्छे से खेल कूद रहे हैं और आप भी खूब मुस्कुरा रहे हैं उन बच्चों के साथ। ये राज क्या है? ये खूबसूरती का राज क्या है?
ये तो कुदरती देन है, कुछ भगवान का भी आशीर्वाद है।
हाँ।
जी बिल्कुल।
हाँ।
और रही बात खूबसूरती का, तो पहले मैं उन भगवान को बहुत बहुत तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो उन्होंने मुझे ऐसा धरती पे बना <laughs> के भेजा।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ।
और रही बात एक दूसरा, उन्होंने आशीर्वाद दिया कि मुझे चौबीस बच्चों की माँ बना के।
हाँ।
जी।
24 bacche ki maa बना दिए। अच्छा ये बताइए कि अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, ये 24 बच्चों का जन्म कैसे कैसे हुआ? एक एक बच्चा एक बार में आया या फिर डबल डबल या ट्रिपल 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 कैसे बच्चे हुए?
जोड़ा जोड़ा।
जोड़ा जोड़ा 12 बार में निपटा दी।
जी। जी बिल्कुल।
हाँ?
हाँ जी।
हाँ।
जी मतलब कुछ जोड़ा हुआ या कुछ एक एक करके हुए हैं।
हाँ।
जी।
कुछ जोड़ा, कितने बच्चे जोड़े में हुए?
छः सात।
6-7।
हाँ, सात आठ में मतलब।
अच्छा, 7-8 बार जोड़े में बच्चे हो गए। मतलब अगर हम बात करें मित्रों तो 7-8 मतलब 8 दूनी 16 बच्चे इनके जो हैं वो जोड़े में आ गए।
जी जी जी।
हाँ, और उसके बाद बाकी?
बाकी और तो एक एक करके हुए हैं।
हाँ।
जी।
अच्छा, कभी आपको ऐसा नहीं लगा कि हमारे यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो कहती है कि हम दो हमारे दो, तो आप ये कैसे लाइन लगा दी और आपका जरा से भी मन नहीं आया कि मतलब अरे 24-24 बच्चों का लालन पालन कैसे होगा?
देखिए, जो जिन्होंने हमें दिया है लालन पालन उन्हीं के आशीर्वाद से होगा और कुछ आप सबके आशीर्वाद से होगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
जी। और रही बात है आप जो पूछ रहे हैं कि लालन पालन वाली बात, तो मोदी सरकार राशन भी दे रही है और हम दो हमारे दो जो उन्होंने लागू किया है उनके रिकॉर्ड को मैंने तोड़ दिया है।
हाँ। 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 हाँ, रिकॉर्ड तोड़ दिया।
जी। जी।
अच्छा, रिकॉर्ड तोड़ने में कैसा लगा?
अच्छा लगा।
हाँ, अच्छा ये बताइए कि आपके पति जी का क्या रिएक्शन रहता है ये 24 बच्चों का आने के बाद?
देखिए, हम दोनों की रजामंदी है उसमें।
हाँ, हाँ, हाँ।
जी। हाँ, हम दोनों की रजामंदी है और भगवान का आशीर्वाद है।
हम्म। भगवान का आशीर्वाद है।
जी।
अल्लाह हमें देते रहे हम लेते रहे और क्या करें।
अल्लाह?
<laughs> जी।
आप अल्लाह का नाम ले रहे हैं, कुछ लोग आप पाठक पहले बताएं, आपको हिंदू भी नहीं कहेंगे।
नहीं नहीं, हम दोनों को मानते हैं।
हाँ। हाँ।
जी जी, राम राम रहीम एक ही हैं।
अल्लाह। हाँ।
हाँ।
राम रहीम एक हैं। तो आज अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अगर उत्तर प्रदेश या प्रदेश की राजनीति की बात किया जाए तो हिंदू मुस्लिम की ही राजनीति होती है।
जी बिल्कुल। जी होती होगी, लेकिन हम मानते हैं भैया अपना, हम अपना बता रहे हैं, अपने मन का बात बता रहे हैं कि हम दोनों को मानते हैं।
हाँ।
कौन देखा कि वो मुसलमान है कौन हिंदू है?
हाँ।
हम थोड़ी ना जानते कि हमारे भगवान मुसलमान है या हिंदू हैं।
हाँ।
और मुसलमानों को थोड़ी ना पता कि वो क्या किस मतलब कास्ट के हैं, किस कास्ट किस कास्ट कास्ट के नहीं हैं।
हाँ।
लेकिन हम तो दोनों को मानते हैं।
हम्म।
जी।
शादी आपकी किस सन में हुई थी?
अब ये मत पूछिए, हमें आपको नहीं बताएंगे, आप अभी फिर क्वेश्चन करेंगे।
ये हाँ, ये नहीं बताएंगे।
जी। नहीं, ये नहीं बताएंगे।
शादी किस सन में हुई थी ये नहीं बताएंगे।
नहीं नहीं नहीं।
हाँ।
और शादी को समझ लीजिए कि तेईस तक में हो गया।
तेईस साल हो गया शादी।
जी।
आपको बता दें कि तेईस साल में चौबीस बच्चे की मां बन गई हैं मित्रों। पहला बच्चा किस सन में आया था? शादी होने के बाद पहला बच्चा का आगमन कितने दिन बाद हुआ था?
छः महीने बाद, मतलब जैसे छः महीने शादी के बाद पेट में आया था।
हाँ, मतलब छह महीने में नंबर लग गया और अभी पूरा लगातार चल रहा है।
जी। जी। अब अब लाख है, अब लाख लग गया है।
हाँ? लाख लग गया।
जी।
कब लाख लगवा दी?
अरे लाख ये तो समझ लीजिए लॉकडाउन के बाद में।
हाँ।
हाँ, लॉकडाउन में जब चौबीस पूर्ण हो गए तो हमने कहा बस हो गया।
हाँ। अब हो गया।
जी।
अच्छा, अगर ये लॉकडाउन में अगर आपने लाक नहीं लगवाई होती तो ये संख्या कितना कहाँ तक जाती?
अब तक दो चार और हो गए होते हैं और क्या।
हाँ, हाँ।
जी। ये समझ लीजिए कि रूस और क्या बोलते हैं कहाँ और सुने ऑस्ट्रेलिया की रूस है क्या समझ लीजिए।
हम्म, हाँ।
वहाँ पे।
सबसे ज्यादा बच्चे का जन्म देने वाली माँ जो है वो रूस में है।
जी।
अगर अब भारत की बात आएगी तो कौन सी पाठक आएंगी, नाम बता दीजिए फिर से एक बार।
जी khushbu Pathak अपना एजे कॉमेडी टीम से।
हाँ।
जी, इसमें से एक मेंबर हूँ मैं।
हाँ। हाँ।
जी।
तो अभी भारत में आप सर्चिंग कीवर्ड बन गई हैं।
अब ये तो आप सब बता सकते हैं क्योंकि मैं अभी देख नहीं रही हूँ, मैं भी।
अभी हम सर्च कर रहे थे गूगल पे कि 24 bacche ki maa, तो उसमें आपका फोटो आ रहा था।
जी ये तो पब्लिक का प्यार है।
हाँ।
जी, उन लोग का आशीर्वाद है, प्यार है और कुछ हमारा भी किरदार है।
हाँ। हाँ।
जी।
अच्छा, आपका भी किरदार है।
बिल्कुल।
बाकी इनकी ननद जी हैं, इनसे समझने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
नमस्कार, प्रणाम। जी सोनी।
सोनी।
जी।
अच्छा सोनी जी, ये बताइए, भाभी झमाझम 24 bacche ki maa बन गई, घर में कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं आई?
नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग तो बहुत खुश हैं।
हाँ। हाँ।
और क्या।
बच्चे भगवान का रूप होते हैं, बच्चों से कौन घृणा करेगा या कौन ना खुश होगा ये समझ लीजिए।
हाँ। हाँ।
जी।
हाँ। हाँ।
क्या भाभी?
सोनी, कै- कैसे कैसे ये 24 बच्चे आए?
<laughs>
तो 24 बच्चों को कब कैमरे पे लाओगी? 24 बच्चे की बुआ आप बन गई हैं।
जब टाइम आएगा तो हम ला देंगे कैमरे के बीच।
हाँ।
हाँ अभी तो नहीं लाएँगे।
हाँ कब लाएँगी कब तक?
वो तो टाइम आएगा तब लाएँगे ना आप लोग टाइम निकाल के आइए।
अभी नहीं लाएँगे नज़र लग जाएगा।
हाँ कब दिखाएँगी?
जी। अरे समय आएगा तब दिखाऊँगी अभी नहीं दिखाऊँगी।
हाँ लेकिन दिखाएँगी ज़रूर।
जी। दिखाएँगे ज़रूर ऐसा थोड़ी ना कि हम उससे छिपा के करेंगे।
हाँ
कैमरे पे तो ज़रूर अपने बच्चों को लाएँगे लेकिन कैमरे पे लाने के
हाँ
अभी छोटे हैं ना।
बाद क्या ऑडियंस हमें उतना प्यार देगी?
हाँ
आप लोग उतना प्यार तब भी देना।
हाँ हाँ
और हम झूठ नहीं बोलते हैं कि हम दो हमारे दो दर्जन।
हाँ।
जी।
अच्छा आप और आपके दो दर्जन।
जी।
हाँ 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 हाँ।
ना जी।
हमारे दो और हमारे दो दर्जन।
हाँ जी।
इन दिनों अगर हम बात करें तो ये अ, अ, पाठक जी जो हैं वो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल चल रही हैं, लोग सर्च कर रहे हैं और खूब देख रहे हैं। बाकी ये बताइए कि अभी जो सबसे पहला बच्चा इनका है वो किस क्लास में पढ़ रहा है?
यो कॉलेज जाता है बता दो भाई।
हाँ।
वो सबसे बड़ा है कॉलेज जाता है।
कॉलेज जाता है, ग्रेजुएशन कर रहा है।
और क्या
जी जी ग्रेजुएशन।
हाँ हाँ।
और क्या।
अच्छा ये बताओ आपकी भाभी अपने आप को मेंटेन कैसे करती हैं? ये चर्चा बहुत है गूगल पे। लोग ये कह रहे हैं कि 24 बच्चे की माँ बन गई, लेकिन अभी तो ये तो दो तीन बच्चे की माँ लगती हैं।
अब कुछ भगवान का देन है कुछ पार्लर का देन है।
पार्लर? अच्छा कब कब पार्लर जाती हैं?
और कुछ खाने का भी दम है।
हाँ हाँ।
जी खाने।
खाने पीने में अच्छा ये बहुत सारी महिलाएं अगर इस वीडियो को देख रही हों, अगर उनके भी पास चार पाँच छह बच्चे हों और इन इनके जैसे खूबसूरत बनना चाहती हैं तो क्या करें?
दही माठा खाएँ और का।
दही माटा?
चॉकलेट खाएँ दही माठा खाएँ और लॉलीपॉप तो मान लें हमेशा लें।
हाँ। हाँ।
ओकरे बाद में घर का पूरा काम करें।
क्या लें क्या लें लालीपॉप?
जी जी।
ये क्या होता है?
अरे वो आता है ना दो रुपया पाँच रुपये में अच्छा लगता है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
जी।
ये लालीपॉप की चमक जो है वो कैमरे पर झलक रही है।
ये तो भाई ऑडियंस ही बता सकते हैं।
सब लोग कहते हैं कि बच्चे होने के बाद काजू बादाम पिस्ता छुहारा खाया जाता है, ये लालीपॉप बता रही हैं।
ना जी ये हम गाँव के हैं ना मोट रोटी और क्या नमक मिर्चा पीस के खाओ उससे उससे सेहत और भी अच्छी रहती है।
हाँ हाँ हम्म, हाँ हाँ सेहत बनी रहती है।
जी। बिल्कुल।
बाकी असली वाला राज नहीं बताएंगे।
असली वाला राज तो बता रहे हैं अब क्या और बताएँ।
हाँ
असली वाला राज है वो लोग खुद जानते हैं।
कौन?
जी।
दर्शक?
और मियाँ का प्यार?
मियाँ का प्यार?
जी।
<laughs> मियाँ का प्यार मतलब पति का प्यार।
जी।
हाँ।
हाँ।
बाकी इनकी मौसी जी हैं, इनसे पूछते हैं इनके कितने दर्जन हैं। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम सीमा है।
अच्छा सीमा जी, ये बहन जी तो आपका इस समय पूरा वायरल चल रही हैं, इनके 24 बच्चे हो गए, आपके कितने हैं?
हाँ। हमारे दो बच्चे हैं।
हाँ तो आपने कभी नहीं सोचा कि बहन तो मेरी 24 कर दी, हम भी कुछ रिकॉर्ड उकार्ड तोड़े, कम से कम बरहाई कर दें?
नहीं हम तो रिकॉर्ड नहीं तोड़े हाँ लेकिन हमारे बहन को हुए चौबीस बच्चे हम बहुत खुश हैं।
हाँ हाँ
और मिलने भी आए हैं देखने भी और संभालने के लिए भी हैं अभी यहीं पे हैं।
हाँ इन्हीं की टीम के साथ पूरा काम कर रही हैं।
हाँ। हाँ इन्हीं की टीम के साथ पूरा काम कर रहे हैं।
हाँ कैसा लग रहा है अभी चर्चा जो है वो सोशल मीडिया पर लगातार इनकी हो रही है कि 24 bacche ki maa, 24 bacche ki maa।
बहुत अच्छा लग रहा है सुनकर खुशी भी होती है बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है।
हम्म, हाँ हाँ
हाँ।
आपके दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं?
हमारे दोनों बच्चे हैं, अभी एक बच्चा स्कूल जाता है, एक बच्चा अभी छोटा है, घर पे रहता है।
हाँ, वो तो कह रही हैं लॉकडाउन में हम लॉक करवा दिए हैं आप।
हम तो नहीं लाग करवाए हैं अभी।
अच्छा अच्छा, मतलब, मतलब आपका चांसेज है आगे आने वाले समय में रिकॉर्ड उकॉर्ड टूट सकता है।
हाँ। हाँ, अरे हमारे जब बड़ी बहन का टूट सकता है तो हमारा भी हो सकता है।
हाँ हाँ, आपका भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
हस्बैंड जी क्या करते हैं?
हमारे हस्बैंड जी कहीं कमाने गए हैं।
अच्छा, कमाने गए हैं, मतलब करते क्या हैं, कमवा क्या करते हैं, कौन से काम करते हैं वो तो बता दीजिए।
कंपनी में रहते हैं।
अच्छा, कंपनी में रहते, कहाँ, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता?
हाँ। मुंबई।
अच्छा, मुंबई में रहते हैं।
हम्म।
तो कब कब घर आते हैं?
जब वही छुट्टी होती है तब आते हैं, मतलब साल दो साल में एक बार दो बार आ जाते हैं।
हाँ।
हम्म।
अच्छा अच्छा, अगर इनकी तरह भैया अगर घर पे रहते तो शायद आप इनका रिकॉर्ड तोड़ देती।
हाँ, जब लॉकडाउन लगेगा तब ना, फिर कभी।
हाँ, मतलब अब लॉकडाउन का मौका नहीं है।
हाँ।
तुम हाँ
अरे महाराज हाँ सब खुशी थोड़ी ना हो जाएँगे।
हाँ
वो हमारी बहन है तो इसका मतलब थोड़ी ना वो चौबीस पूर कर देगी।
हाँ,
उसका वो जो जितना भी है वो ठीक है।
दो उनका ठीक है।
जी हाँ।
हाँ, वो रिकॉर्ड आप ही बनाई रहेंगे।
हमें बस ये समझ लो कि भारत में अगर कोई डाले गूगल पे या यूट्यूब पे तो हम ही नज़र आए।
हम्म, हाँ, हमें लगता है कि आज आप 24 बच्चों की माँ से चर्चा हो रही है, कल हमें लगता है कोई न कोई ऐसी महिला आएगी जो 28 या 30 बच्चे की माँ बने।
जी। जी। अब ये तो भैया भगवान ही बताए, अब हम हम तो नहीं बता सकते।
हाँ,
बाकी हम अपना अपना देख लें वही बहुत है।
वही देख लें।
जी जी जी।
हाँ, अच्छा, क्या लगता है आप कब सोच रही हैं कि आपका रिकॉर्ड कोई तोड़ पाएगा?
और जब हम तोड़ दिए तो आगे चल के और कोई नए में निकल जाएगा।
हाँ हाँ।
जी जी।
बाकी जनता जनार्दन इस समय बहुत सारे लोग आपको खूब प्यार आशीर्वाद दे रहे हैं, सबसे क्या कहेंगे, जनता जनार्दन से क्या कहेंगे?
जी। जनता जनार्दन से यही कहेंगे कि आप हमारे बच्चों को और जो हमारी टीम है उसको आप अपना प्यार दुलार दीजिए।
हम्म,
बाकी चौबीस बच्चों की माँ को आप लोग जानते हैं और इतना प्यार दिया आप लोगों ने, उसके लिए तहे दिल से thank you, धन्यवाद।
हम्म,
और रही बात है हमारे टीम के जो आप लोग चैनल का है नाम बता दें, उस पर आप एक बार सर्च करिएगा अपना एजे, तो उस पर आपको कॉमेडी वीडियो भी मिलेगा, उसमें मैं काम करती हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप लोग अपना प्यारा सा सपोर्ट बनाए रखिए।
अच्छा, आप कॉमेडी टीम में भी काम करती हैं, तो हमें लगता है कि ये 24 बच्चे आने के बाद आपके दिमाग में आया कि हम कॉमेडी भी शुरू कर दें।
जी। जी जी बिल्कुल।
हाँ हाँ, तो कॉमेडी कैसी कॉमेडी करते हैं?
हाँ अच्छा।
एक आध कॉमेडी ये नंद भौजाई, नंद और बहन के साथ जरा करके हमको दिखाइए हमारे दर्शकों को।
जी नहीं नहीं, मतलब इनके साथ नहीं, अपने टीम के साथ करती हूँ।
हम्म। हाँ हाँ, तो इनके साथ अगर नंद के साथ कुछ अटेंडम में करना पड़े तो कैसे कर देंगे?
जी जी।
घर की बराबर नोक झोंक भौजाई और नंद की होती रहती है।
अरे वही कहते हैं कि
अभी नंद का रोला नहीं आया है कोई भी।
हाँ हाँ हाँ, आप कुछ कहिए ना इनको, भाभी से कुछ कहिए।
अभी हम लोग वीडियो बनाए नंद भौजाई का आया ही नहीं है।
हाँ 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 हाँ
आएगा आएगा, जल्दी आएगा।
और टीचर स्टूडेंट का है और देवरान जेठान का है सास बहू का है ये सब का है।
हाँ। अच्छा ये देवरान की रोल करती हैं क्या बहन जी आपकी?
जी जी, इसमें मतलब बहन भी बन जाती हैं और देवरान का भी सौतन भी बन सकती है।
हाँ। हम्म। हाँ सौतान भी बन जाती है।
देखिए वो रोल है, उसमें हम क्या कर सकते हैं, जो स्क्रिप्ट लिखी जाती है उसी के अनुसार हम लोग उसमें ढलते हैं।
हम्म। अच्छा आप पत्नी कितने लोगों की बनती हैं?
जी वैसे तो दो चार की बन चुकी हूँ।
दो चार बन चुके हैं। हाँ।
जी, उस रोल में
अच्छा हमें लगता है कि दो चार की पत्नी है तभी चौबीस बच्चे आए भी हैं।
नहीं नहीं भैया, आप गलत बोल रहे हैं।
हाँ हाँ।
हम तो अपने मियाँ की माँ के बच्चे हैं, ये समझ लीजिए अपने मियाँ के बच्चे की माँ हैं।
हाँ मियाँ के बच्चे के हैं।
जी।
बाकी रोल में कितने ब, कितने पति हैं आपके?
रोल में तो जो स्क्रिप्ट पे लिखा जाता है, जो बन जाता है उसी के।
कितने पति हैं आपके?
अरे भैया कैसे पूछ रहे हैं आप, जो जिसमें बन जाता है, कोई बुढ़वा बन जाता है उसमें मैं बुढ़िया बन जाती हूँ, कोई नवयुवक बन जाता तो मैं न्यू नवयुवती बन जाती हूँ।
हाँ हाँ।
इसी के अनुसार जैसे रोल मिलता है वैसे बनती है।
तो टीम में कितने होंगे? चार पाँच छः सात?
जी हमारे टीम में तो लगभग सात आठ लोग हैं।
सात आठ पति हैं आपके।
नहीं नहीं, अरे सब टोटल मिला के हैं भैया।
हाँ। अच्छा टोटल मिला।
नहीं नहीं भैया।
हाँ, तो आप ये देख सकते हैं मित्रों ये अंबेडकर नगर की 24 24 बच्चों की माँ क्या नाम है फिर से बताइए एक बार?
जी khushbu Pathak.
Khushbu Pathak. Khushbu Pathak social media पर मित्रों इन दिनों ट्रेंडिंग में चल रही हैं। इनकी वीडियो जो है लोग खूब देख रहे हैं खूब पसंद कर रहे हैं। अब ये जिस दिन 24 बच्चों को कैमरे पे लाएंगे उस दिन इनकी वीडियो जो है वो और तेज़ी से सोशल मीडिया पर ब्लास्ट करेगी। फिलहाल इस वीडियो से आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।